दोस्तों ssc के फॉर्म में अगर आपको कोई रजिस्ट्रेशन पार्ट आपका मॉडिफाई करना पड़ता है, कुछ चेंजेस करने पड़ते हैं, जैसे कि आपका एड्रेस हो गया, मेल आपसे मिस हो गया है, आपका नंबर चेंज हो गया है, ऐसी सिचुएशन में आप अपने ssc के रजिस्ट्रेशन पार्ट को अपने लॉगिन करने के बाद में जो डैशबोर्ड आपको ओपन होकर के आता है वहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए थर्ड ऑप्शन modify registration का लिखा हुआ है, मैं आपको एक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन का पार्ट है जिसमें आपकी पर्सनल डिटेल्स होती है वो ओपन होकर के कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इसके बाद में आपको राइट साइड यहाँ पर देखिए एडिट का ऑप्शन दिया हुआ है, इसको आपको क्लिक करने के बाद में ये सारे जो बॉक्सेस हैं वो ओपन हो जाएंगे। इससे पहले देखिए ssc क्या कह रहा है, candidate must be caution while editing registration details, your candidature may get cancelled in case incorrect wrong information is furnished. यानी कि अगर आप कोई भी यहाँ पर गलत इन्फॉर्मेशन, एक तो आप चेंज कर रहे हो तो चेंज करने में अगर आप कुछ गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं ssc को, तो ऐसे में आपका जो कैंडिडेचर है वो उसको कैंसिल किया जा सकता है। इसका राइट पूरा का पूरा ssc के पास में है। तो अभी हम इसको प्रोसीड करेंगे, ओके करेंगे। मैं सबमिट करके तो आपको नहीं दिखाऊंगा, बट यहाँ पर देखिए सारे ऑप्शंस आपके खुल गए हैं। ये देखिए कर्सर आप जब लेकर के आएंगे तो यहाँ पे आप सारी चीज़ों को एडिट कर सकते हैं। अब इसमें एडिट क्या कर सकते हैं, जाहिर सी बात है आप नाम वगैरह तो आपको चेंज नहीं करना है, वो तो आपका जो नाम है एज it is रहेगा। यहाँ पे आप मोबाइल नंबर है या ईमेल आईडी है, ठीक है, ये चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा जब भी आप mobile number email ID change करेंगे और सेव पे करेंगे तो आपको लास्ट में जो है ना उस ईमेल पे, उस मोबाइल नंबर पे जो भी आपने चेंज किया होगा उस पर आपको ओटीपी भेजेगा। ओटीपी डाल के जब आप वेरीफाई करेंगे तभी आपका वो सक्सेसफुली जो है आपका जो जो आपने डिटेल चेंज की एडिट की है वो सबमिट होंगी। इसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे, यहाँ से सेव करने के बाद में देखिए एक नेक्स्ट करके दिखा दूँ, अगले जो नेक्स्ट प्रोसेस का आता है रजिस्ट्रेशन के पार्ट में, सेकंड पार्ट इसका आता है रजिस्ट्रेशन का, उसमें आपका जैसे कि आपका आइडेंटिफिकेशन मार्क हो गया या फिर आपका जो एड्रेस का कॉलम होता है वो हो गया, ऐसी सारी चीज़ें होती हैं जिसको आप जो है चेंज कर सकते हैं। अब ये टाइम ले रहा है, थोड़ा सा वेट करते हैं। ये देखिए ये कॉलम शायद नेक्स्ट हो गया था, कुछ प्रोसेस ssc की साइड वैसे भी कुछ बहुत अच्छी नहीं चलती है। यहाँ पर देखिए ये आपका एक आइडेंटिफिकेशन मार्क का ऑप्शन है, इसको भी मैं एडिट करके यहाँ से ओपन कर सकते हैं। सेम चीज़ यहाँ पे बोल रहा है, या कैटेगरी मिस्टेक हो गई थी लास्ट टाइम, हमें चेंज करना है, किसी ने किसी के पास ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट नहीं था, उसने जनरल कर रखा था, बट अब ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट आ गया है, तो ऐसे में वो भी यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके बाद ये आपका एड्रेस का कॉलम जो मैंने आपको बताया था, देखिए ये भी यहाँ से चेंज हो रहा है। और करने के बाद जैसे आप सेव कर देंगे तो आपके मेल और मोबाइल नंबर दोनों पे ही जो है, अगर आपने दोनों चेंज किए होंगे, दोनों पे एक चेंज किया होगा तो एक पे किसी पे ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद में आपको सेव कर देना है, आपका वो रजिस्ट्रेशन पार्ट जो है ssc का वो सेव हो जाएगा।